वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपको आईफोन के अच्छे अच्छे वॉलपेपर्स चाहिए सो प्लीज़ मुझे जो है मैसेज कर दीजिए Instagram पे। मैं यहाँ पे सबको वॉलपेपर्स भेज देता हूँ, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही अच्छे अच्छे वॉलपेपर हैं। अगर आपको चाहिए सो प्लीज़ मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए, मुझे मैसेज कर दीजिए, मैं सबका रिप्लाई कर देता हूँ। और सबको जो है वॉलपेपर्स आप लोग देख सकते हो, 40 के आसपास वॉलपेपर हैं, सबको मैं भेज देता हूँ। अगर आपको वॉलपेपर चाहिए अपने आईफोन के लिए, किसी भी कोई भी मॉडल का आईफोन हो, सब पे ये वॉलपेपर्स बहुत ही अच्छे दिखते हैं। सो आपको चाहिए तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो, जैसे इन्होंने भाई ने किया है, भाई आप आईफोन 6 प्लस की बैटरी और अच्छे से चलाएं। सारा कुछ मैं बताता रहता हूँ, आप लोगों को अपडेट देता रहता हूँ। सो अगर आपको चाहिए तो मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो, मेरी इंस्टा यूज़र आईडी है DPK397, मुझे फॉलो भी कर सकते हो और मुझे मैसेज कर दीजिए, मैं वहाँ पे आपको सभी वॉलपेपर्स भेज देता हूँ तुरंत के तुरंत। तो चलिए गाइस वीडियो शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक चौरसिया और आप लोग देख रहे हैं DPK YouTuber YouTube channel. So guys finally iPhone XR की जो प्राइस है अमेजोन पे वो क्लियर हो चुकी है। इसकी जो प्राइस होने वाली है वो है तैंतीस हज़ार रुपये। तो क्या आपको इस तैंतीस हज़ार रुपये में iPhone XR लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में पता चल जाएगी। सो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आगे भी आपको एप्पल से रिलेटेड ऐसी वीडियोस मिलती रहें। सो गाइस इस फ़ोन की प्राइस वैसे तो बहुत ज़्यादा रहती है, लेकिन एक चीज़ और बता दूं, जो iPhone XR है ये आईफोन की तरफ से, एप्पल की तरफ से सबसे ज़्यादा बिकने वाला फ़ोन भी रह चुका है। iPhone XR बहुत ज़्यादा सक्सेस रहा है और ये अभी तक यानी 2021 के अभी तक मान लो दो महीने पहले तक जो एप्पल इसको बेचता रहा है अपनी वेबसाइट पर, क्योंकि ये फ़ोन बहुत ज़्यादा डिमांडेड रहा है और ये फ़ोन बहुत ज़्यादा बिकने वाला आईफोन रहा है। क्यों गाइस इसकी मैं बात करूँगा इस तो इसका पहले तो साइज़ काफ़ी अच्छा रहा है और दूसरी बात इस फ़ोन का कैमरा और इसकी प्राइस, इसकी जो मेन बात है प्राइस, वैसे तो आईफोन की जो प्राइस 7 और 8 की प्राइस थी उसी प्राइस में आपको iPhone XR मिल रहा था चालीस हज़ार रुपये में, चालीस बयालीस हज़ार रुपये में आपको iPhone XR मिल रहा था। वहीं पे बयालीस हज़ार रुपये में आईफोन SE 2 लॉन्च हुआ था। तो यहाँ पे प्राइस के मामले में एक प्लस पॉइंट था कि इसकी प्राइस बहुत ही अच्छी थी और दूसरी इसकी बैटरी का जो बैकअप है वो सबसे बढ़िया था। बयालीस हज़ार रुपये की प्राइस में, चालीस बयालीस हज़ार रुपये की प्राइस में आपको जो एप्पल बहुत ही अच्छी बैटरी बैकअप, बहुत ही अच्छा कैमरा और बहुत ही अच्छी जो है इसकी जो है क्वालिटी प्रोवाइड करा रहा था। यहाँ पे अगर मैं बात करूँगा जिस फ़ोन की फिजिकल कंडीशन की, तो आप लोग देख सकते हो कितना प्रीमियम दिखता है इसका बैक साइड, बिल्कुल जो है आईफोन 11 की तरह दिखता है आपको। और इसकी बॉडी वगैरह सेम टू सेम आईफोन 11 की तरह ही थी, सिर्फ आपको आईफोन 11 में दो रियर कैमराज मिल जाते हैं, वहीं पे आपको iPhone XR में सिर्फ सिंगल रियर कैमरा मिलता है जो कि है 12 मेगापिक्सल का। सो इसकी बॉडी क्वालिटी आज भी बहुत ही अच्छी है और अगर आप पहली बार आईफोन लेने जा रहे हो तो ये उसके लिए बहुत ही बेहतर होगा, क्योंकि आप आईफोन SE 2 के लिए भी जा सकते हो, लेकिन यहाँ पे iPhone XR के लिए अगर जाओगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि गाइस इसमें आपको फेस आईडी मिल जाती है जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल है। और दूसरी बात, जब आप एंड्रॉयड से शिफ्ट करोगे तो किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन को आप यूज़ कर रहे होगे उसका साइज़ काफ़ी बड़ा होगा और इसका बैटरी बैकअप भी काफ़ी बेहतरीन होगा। तो वहाँ पे आपको जो है iPhone XR के लिए जाना चाहिए। इसका साइज़ बहुत ही बढ़िया है, बैटरी बैकअप बहुत ही ज़बरदस्त है और कैमरा क्वालिटी तो कहना ही क्या गाइज। यहाँ पे आपको रियर कैमरे से आप जो है फोर के सिक्सटी एफ पी एस में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। बल्कि इस क्वालिटी की जो, इसकी जो वीडियो क्वालिटी है, आप अगर iPhone 12 Pro के वीडियो से कंपेयर करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क देखने को महसूस नहीं होगा। और जब आप इसके रियर कैमरे से फ़ोटोज़ वगैरह नेचुरल लाइट में लोगे तो भी आप iPhone 12 वगैरह की जो फ़ोटोज़ हैं उससे ज़्यादा कुछ बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बहुत ही थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता है। तो उस मामले में ये फ़ोन बहुत ज़बरदस्त है। बात करेंगे जिस फ़ोन के प्रोसेसर वगैरह की, तो इसमें ए ट्वेल्व बायोनिक चिपसेट लगा हुआ है। आईफोन 11 से एक साल पुराना है, लेकिन आज के टाइम पर भी जो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन के ट्रिपल एट वाले प्रोसेसर आ रहे हैं और एट सिक्सटी फाइव वगैरह हैं, उनको सबको ये आराम से जो है टक्कर दे सकता है। मैं वो ये नहीं कह रहा हूँ कि इसको जो है हरा देगा, लेकिन उन सब फ़ोन्स को बहुत ही आराम से टक्कर दे देगा, क्योंकि आईफोन का जो ओएस होता है आप लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है कि कितना बढ़िया होता है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। अगली चीज़ मैं बात करूँ यहाँ पे गाइस कि आईफोन में आपको जो है अपडेट टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। जैसा कि इस टाइम पे आप लोग देख सकते हो iOS 15 का ज़माना चल रहा है, iOS 15 सब में चल रहा है। यहाँ पे iOS 15.1 मिल रहा है, क्योंकि मैं इस फ़ोन में बीटा प्रोफाइल यूज़ कर रहा हूँ, तो बीटा में अपडेट्स जो है पहले ही मिल जाते हैं। तो उस मामले में आपको अपडेट के मामले में कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। वैसे तो तैंतीस हज़ार रुपये की प्राइस में, चौंतीस हज़ार रुपये की प्राइस में आपको एंड्रॉयड फ़ोन बहुत ही अच्छे अच्छे मिल जाएंगे, जिसमें आपको जो है छः से बारह बारह जी बी तक की रैम मिलेगी। लेकिन वहीं पे आपको iPhone XR में मात्र तीन जी बी की रैम मिलती है, लेकिन वो तीन जी बी की रैम भी काफ़ी ज़बरदस्त है, बहुत ही बढ़िया है। जबकि एंड्रॉयड फ़ोन के आप अगर आठ जी बी वाला रैम लोगे और इसका तीन जी बी वाला रैम, वो भी आराम से आपको टक्कर दे देगा, क्योंकि इसका जो रैम मैनेजमेंट है बहुत ही ज़बरदस्त होता है, बहुत ही अच्छा होता है। तो आपको उसमें दिक्कत लेने की कोई बात नहीं। बात करें इसकी चार्जिंग की, तो ये आपको वायरलेस चार्जिंग भी सपोर्ट करता है और फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करता है। लेकिन यहाँ पे आपको हेडफोन जैक वगैरह नहीं मिलते हैं, जो कि आजकल किसी भी फ़ोन में भी देखने को नहीं मिलते हैं। लेकिन इसकी जो वायरलेस टेक्नोलॉजी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही आपके काम आएगी। आजकल का ज़माना बहुत बढ़िया चल रहा है, जैसे कि वायरलेस का ही, तो वहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत ये है कि आपको इसमें फाइव जी नहीं मिलता है। वैसे भी फाइव जी इंडिया में आने में भी बहुत ही काफ़ी टाइम है, तो वो तो 11 में भी नहीं मिलता है। लेकिन तैंतीस हज़ार रुपये की प्राइस में ये एक बहुत अच्छी डील है अभी भी, क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि जो है तैंतीस हज़ार रुपये की प्राइस में तो आईफोन एस ई अभी भी बिक रहा है। आपकी सेल आ गई इसलिए उसकी प्राइस कम हो गई, लेकिन तैंतीस हज़ार रुपये में तो आईफोन एस ई बिक रहा था। तो वहाँ पे ये प्राइस इसकी बहुत ही ज़बरदस्त है। और अगर आप लोग सोच रहे होगा गाइस कि इसको जो है एप्पल ने बेचना बंद कर दिया तो इसकी रिसेल वैल्यू नहीं होगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है गाइस। इसकी रिसेल वैल्यू भी बहुत ज़बरदस्त मिलती है। जैसे कि मेरे पास ये फ़ोन है और इसकी बैटरी हेल्थ काफ़ी पुरानी हो गई और एक साल से ऊपर है, 92%।
तो इसको अगर मैं कैसीफाई करता हूँ, कैसीफाई पे बेचता हूँ तो अभी इस समय इसकी जो प्राइस है बीस हज़ार रुपये के आसपास मिल जाएगी। जबकि कोई भी एंड्रॉइड पैंतीस हज़ार रुपये अगर आप फ़ोन खरीद लेते हो तो वो बीस हज़ार रुपये में डेढ़ साल बाद मुश्किल से ही बिकेगा, चाहे सैमसंग का हो या फिर कोई भी हो, तो वो आपको जो है दिक्कत हो सकती है। बात करेंगे इसकी डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले इसकी जो है बहुत ही ज़बरदस्त है, आप लोग देख सकते हो यहाँ पे। इसकी डिस्प्ले एंड्रॉइड से कंपेयर हम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि एंड्रॉइड में डिस्प्ले जो आजकल सुपर एमोलेड वगैरह आ रहे हैं इसमें नहीं होती, लेकिन इसकी जो क्वालिटी होती है, आप यूट्यूब पे फोर के में भी जो वीडियो है आराम से प्ले कर सकते हो, बशर्ते वो वीडियो होनी चाहिए और आपका इंटरनेट कनेक्शन बहुत ही ज़बरदस्त होना चाहिए। यहाँ पे इंटरनेट बहुत बढ़िया चलता है इस फ़ोन में और ब्राइटनेस इसका बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, तो आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी ब्राइटनेस के मामले में भी। सो फ़ोन ओवरऑल बढ़िया है और एक चीज़ की कमी रह जाती है कि इसमें आपको नाइट शॉट नहीं मिलता है, दो कैमरे नहीं है, वाइड एंगल नहीं मिलेगा और इसका जो फ्रंट कैमरा है वो सेवन मेगापिक्सल का है। अब आजकल के कैमरा में दोस्तों जो फ़ोन आ रहे हैं वो थर्टी टू मेगापिक्सल वगैरह के होते हैं, लेकिन इसमें सेवन मेगापिक्सल का है। लेकिन वो सेवन मेगापिक्सल का कैमरा आजकल के एंड्रॉइड फ़ोन के जो सोलह सोलह और बाईस बाईस मेगापिक्सल के कैमरा है उनको आराम से टक्कर दे देगा। तो कैमरे के मामले में बहुत बढ़िया है, बैटरी बैकअप बहुत बढ़िया है, आपको इसमें तीन साल तक और अपडेट मिलते रहेंगे, रिसेल वैल्यू है और क्या चाहते हो आईफोन की तरफ से। और इसकी जो डिज़ाइन है वो तो आप लोगों इसके फ़ैन ही हो जाओगे, क्योंकि इसकी डिज़ाइन मुझे बहुत अच्छी लगती है और इसकी क्वालिटी जो है फिजिकल बहुत अच्छी है। और लोगो इसमें आपको जो है यही वो फ़ोन लास्ट फ़ोन है जिसका एप्पल लोगो ऊपर की तरफ है, बाकी के जो फ़ोन आ रहे हैं इलेवन के बाद सबका लोगो सेंटर में है। सो फ़ोन बहुत बेहतरीन है, तैंतीस हज़ार में आपको बिल्कुल ख़रीद लेना चाहिए आँख बंद करके, क्योंकि ये फ़ोन बहुत ज़बरदस्त है। आपको एंड्रॉइड से इसमें शिफ्ट हो जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि इसका साइज़ भी बढ़िया है, बैटरी बैकअप, कैमरा क्वालिटी सब कुछ आपको बेहतरीन मिलेगा। वैसे तो मैंने आपको बताया था कि आपको आईफोन एस के लिए भी जा सकते हो, लेकिन वो थोड़ा छोटा रहेगा, बाकी फ़ोन वो भी बहुत बढ़िया है। और अगर आपको साइज़ चाहिए गेमिंग वगैरह के लिए भी तो ये फ़ोन बहुत ही बढ़िया होगा। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप खरीदेंगे, अगर आप चाहते हो आईफोन लेना सो ये फ़ोन आप खरीद सकते हो, बहुत ही बढ़िया है। वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइए। चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आगे भी आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहें। सो गाइस मिलते हैं फिर किसी नई और अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।